ज्यादातर लोग अपने अंतिम दिनों में यहीं पर होते हैं, किसी अस्पताल में। हालांकि हम में से ज्यादातर लोग घर पर ही मरना चाहेंगे, लेकिन ऐसा बहुत कम हो पाता है। क्या मरने से पहले इलाज बहुत ज्यादा हो गया है?
Also nicht alles, was machbar ist, ist auch muss machbar.
हर चीज जो मुमकिन है वो जरूरी नहीं। क्या मैं मरीजों के फायदे के लिए काम कर रहा हूं?
Das, was ich gerade tat, zum Nutzen des Patienten.
इसमें कोई और हित शामिल नहीं होना चाहिए, कोई आर्थिक हित तो बिल्कुल नहीं।
Es darf keinem anderen dienen. Es darf auch definitiv nicht der Ökonomie dienen.
हमें डॉक्टरों से कितनी उम्मीद रखनी चाहिए और मरीज की अपनी मर्जी कितनी मायने रखती है?
Wenn ein Patient sagt, ich habe mehr Angst vor Schwerpflegebedürftigkeit, dass ich noch 20 Jahre an der Decke gucke, ohne mich äußern zu können, dann bin ich lieber tot.
जब एक मरीज कहे कि उसे लाइफ सपोर्ट मशीन पर पड़े रहकर बिना कुछ बोल पाने के हालात में बस 20 सालों तक छत को ताकते रहने में ज्यादा डर लगता है और उससे बेहतर है मरना, तो आपको ये बात स्वीकार करनी होगी।
Das muss man einfach akzeptieren.
क्या अस्पताल वाकई जीवन के आखिरी क्षणों में इलाज कर मुनाफा कमा रहे हैं? मृत्यु के बारे में बात नहीं की जाती है और इसे लेकर काफी विवाद है।
Erde zu Erde,
धरती से धरती, राख से राख और मिट्टी से मिट्टी तक।
Asche zu Asche und Staub zu Staub.
जर्मनी में लगभग आधे लोग अपनी आखिरी सांस अस्पताल में लेंगे। ट्यूब और वेंटिलेटर पर ली जाने वाली आखिरी सांस या मौत आखिर कैसी होती है, इसे बेहतर समझने के लिए हम इंटेंसिव केयर विंग में आए हैं। डॉक्टर सुबह के समय अपने राउंड पर हैं।
Wir gehen jetzt hier rein, da können Sie sich mit rein, da können Sie sich mit rein, ja? Guten Morgen.
Good morning, कैसे हैं आप?
Wie geht es denn? Ja? Sie haben eine schwere Durchblutungsstörung des Herzmuskels, ja?
आपके दिल की मांसपेशियों में रक्त प्रवाह की गंभीर समस्या है। फिलहाल हमें ये बेहतर होता नजर नहीं आ रहा, इसलिए हम कुछ दिन और देखेंगे, ठीक है?
Im Moment so ein bisschen nicht so glücklich mit dem Krankheitsverlauf. Wir passen noch ein bisschen auf Sie auf hier, ja? So.
क्यों इतने सारे लोग घर में शांति से मरने की बजाय अस्पताल के बिस्तर पर मरते हैं?
Wir sehen ja auch heute hier bei der Visite sehr viel auch alte Patienten, wenn man das mal so sagen darf.
अपने दौरे के दौरान हम कई बुजुर्ग मरीजों को देखते हैं और अक्सर उन्हें कई बीमारियां होती हैं और फिर भी वो अस्पताल आते हैं।
Und die haben natürlich viele schwere Begleiterkrankungen, kommen dann trotz der vielen schweren Begleiterkrankungen doch ins Krankenhaus und man versucht ihnen irgendwie noch zu helfen.
हम किसी तरह उनका इलाज करते हैं, लेकिन जैसा कि इस केस में आपने देखा, एक साथ चल रही ये बीमारियां इतनी गंभीर हो चुकी हैं और फिर कल आए उनके टेस्ट के नतीजे देखने के बाद हम ज्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं।
Aber wie wir auch zum Beispiel in diesem Fall sehen, sind die Begleiterkrankungen bei diesem sehr hochbetagten Mann so umfangreich und auch die Befunde, die wir gestern auch im Verlauf des Tages erhoben haben, so, dass man ihm sinnvoll nicht helfen kann.
उवे यानसेंस पैलिएटिव केयर देना चाहते हैं, यानी मरीज को मृत्यु के लिए तैयार करना, लेकिन दूसरे कई लोगों की तरह इस मरीज ने ऐसे इलाज की मंजूरी नहीं दी है। यानसेंस किसी तरह मरीज के रिश्तेदारों से बात करना चाहते हैं ताकि आगे के इलाज को लेकर उनका फैसला जान सकें, लेकिन बात नहीं हुई।
Ich verbringe gefühlt zwei Stunden am Tag nur am Telefon sprechen.
मैं दिन में लगभग दो घंटे फोन पर बात करता हूं क्योंकि मुझे ये जरूरी लगता है।
Mir ist es immer sehr wichtig, die, die Hausärzte anzurufen.
उनके फैमिली डॉक्टर से बात होना जरूरी है, लेकिन ये बहुत मुश्किल भी है।
Das gestaltet sich auffallend schwierig.
Hat aber eine schwerste nicht behandelbare, weder invasiv noch chirurgisch behandelbare äh, koronare äh, Herzerkrankung.
उसे एक गंभीर लाइलाज दिल की बीमारी है। जी
Ja.
हाँ,
Ja. Tschüss. So, das war jetzt äh, wirklich ganz wichtig.
ये वाकई बहुत जरूरी था।
Die betreuende Hausärztin kennt den sehr gut.
वो डॉक्टर उसे अच्छे से जानता है।
Äh, hat auch ganz klar auch der Hausärztin gegenüber geäußert, dass wenn es schwere Komplikationen gibt, dass er keine Intensivtherapie will.
खुद मरीज ने भी डॉक्टर को यह बताया था कि अगर कोई गंभीर परेशानी हुई तो वो इंटेंसिव केयर में नहीं जाना चाहता।
Das ist ganz wichtig.
ये अहम होता है क्योंकि अब हमें साफ तौर पर पता है कि आगे क्या करना है।
Dann haben wir eine ganz klare Absicherung und dann äh, wir finden einen guten Weg.
भले ही उसने लिखित में नहीं दिया।
Der bedeutet, dass wir ihm, äh, was sein weiteres Leben betrifft, nicht helfen werden können, aber versuchen sicherzustellen, dass er auch äh, in Ruhe und Frieden aus der Welt scheiden kann.
इसका मतलब है कि हम उसे जिंदा नहीं रख पाएंगे, पर हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो शांति और बिना किसी तकलीफ के दुनिया को अलविदा कहे।
Ja.
मैं बैकपैक ले लूंगी।
Ich nehme den Rucksack mit, ich weiß nicht, ob der unten ist.
मुझे नहीं पता कि वो नीचे है या नहीं। मैं नीचे जा रही हूँ, ठीक है?
Dann gehe ich eben runter, ja?
लेकिन आईसीयू विंग में जानलेवा हालात हमेशा इतने धीमे और शांत नहीं होते। Intensive care doctor Alice Neudecker नीचे इमरजेंसी फ्लोर पर जा रही हैं। एक महिला की किसी तरह जान बचाई गई है और अब आगे के इलाज के लिए उसे आईसीयू में शिफ्ट करना है। वो बच पाएगी ये कहना मुश्किल है।
Okay. Okay, warte, ich muss das einmal schnell wieder dran.
और फिर दोबारा जल्दी से।
Okay.
इंटेंसिव केयर में शिफ्ट करते ही तुरंत उसे हर संभव जीवन रक्षक मशीन से जोड़ दिया जाता है। बेशक डॉक्टर लोगों का इलाज करना चाहते हैं, लेकिन आईसीयू में आने वाले ज्यादातर लोग बच नहीं पाते।
Okay.
20 मिनट हो चुके हैं।
अलीस, क्या आप बता सकती हैं कि क्या हो रहा है?
Ja, die Patientin ist im Herzkatheter gewesen, da hat man noch alles versucht.
मरीज को हार्ट कैथेटर पर रखा गया। उन्होंने उसे बचाने की पूरी कोशिश की, पर अफसोस कुछ काम नहीं आया और वो मर गई।
Und äh, es hat aber leider nicht geklappt. Es ist jetzt verstorben. Wir warten jetzt auf die Angehörigen.
अब हम परिवार का इंतजार कर रहे हैं।
Und was uns sehr wichtig war, jetzt in dem letzten Schritt, also als wir die Patientin begleiten konnten, dass sie keine Schmerzen hat und auch keine Angst.
हमारे लिए सबसे ज़रूरी था कि मरीज के आखिरी पलों में हम उसके साथ रहें, उसके दर्द और डर को कम करने की कोशिश करते रहें।
Also dass die Medikamente auch liefen und wir waren auch bei ihr zusammen und auch die Hand gehalten in der letzten Minute.
हम आखिरी सांस तक उसका हाथ थामे, उसके साथ खड़े थे, क्योंकि हमारे अलावा उसका कोई था नहीं।
Einfach weil wir jetzt auch die Einzigen waren, die hier waren, weil die Angehörigen sind noch unterwegs.
परिवार वाले अभी यहाँ पहुंच रहे हैं।
आईसीयू में आने वाले मरीजों की उम्र बढ़ती ही जा रही है। अक्सर उन्हें पहले से ही इतनी बीमारियां होती हैं कि उनका बचना मुश्किल होता है। ये डॉक्टर तय करते हैं कि उन्हें कब तक जीवित रखा जाए और कैसे।
Die Intensivmedizin bietet enorme Chancen, aber halt auch Risiken.
इंटेंसिव केयर में जान बचाने के जितने तरीके हैं उतने खतरे भी।
Und das zusammenzubringen ist äh, ja, eine kulturelle Aufgabe, wie ich fast sogar sagen muss, man wirklich auch im Team immer wieder Wege findet, äh, den Patienten äh, würdig zu begleiten.
उन सबको समझने के लिए मरीज की पृष्ठभूमि समझना जरूरी है। एक टीम के तौर पर आपको कोशिश करनी होती है कि मरीज को आसान मौत मिले। ये भी स्वीकारना होता है कि मौत तकलीफ से छुटकारा दिलाने वाली एक प्रक्रिया है।
Auch zu akzeptieren, dass der Tod, das Sterben jetzt auch Bestandteil eines therapeutischen Prozesses ist.
आधुनिक चिकित्सा का मतलब ये होता है कि मौत को लंबे समय तक टाला जा सकता है। ये अक्सर डॉक्टरों पर निर्भर करता है कि इलाज कब तक जारी रखना है और कब किसे मरने देना है। उवे यानसेंस एथिक्स कमीशन के साथ एक मीटिंग के लिए जा रहे हैं। यहीं पर अलग-अलग विशेषज्ञ इकट्ठे होकर ये तय करते हैं कि मरीज को लाइफ सपोर्ट जारी रखना है या नहीं। आज यहाँ गंभीर रूप से बीमार फेफड़े के एक मरीज की बात हो रही है। वो कई हफ्तों से इंटेंसिव केयर में है। उसे वेंटिलेटर पर जिंदा रखा गया है।
सांस लेने में तकलीफ बढ़ने की वजह से उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया है। उन्हें कई तरह के इन्फेक्शन हैं। कुछ इन्फेक्शन ठीक भी हो रहे हैं। उन्हें कभी-कभी नींद नहीं आती, भ्रम होने लगता है। उनका शरीर हर रोज दम तोड़ रहा है। क्या आप कुछ कहना चाहेंगे?
Genau, also wir treten wirklich in der Tat so ein bisschen auf der Stelle und ähm, sehen auch dann so die Zukunft äh, sehr eher negativ irgendwo.
वास्तव में हम सिर्फ सावधानी बरत रहे हैं और उनका भविष्य कुछ अच्छा नहीं दिख रहा है।
Also wir sehen die, das, das Endziel nicht.
इसका कोई अंत नहीं है। सवाल यह है कि हम कब तक इसे जारी रख सकते हैं।
Und es ist die Frage, wie weit können wir diese Schritte jetzt noch gehen?
इसका अंत क्या है?
Äh, was ist unser Endpunkt letztendlich?
हम चाहते क्या हैं?
Wo müssen wir hin?
Ja, wir haben ja wirklich bisher lange versucht, schon ihn zu entwöhnen und sind immer wieder an der, ähm, an so einer Grenze von vier Stunden Spontanatmung gescheitert, mehrfach schon, sodass wir schon glauben, dass die atemmuskuläre Reserve nicht so groß ist, dass die ihn entwöhnen kann.
हम लंबे समय से उन्हें वेंटिलेटर से हटाने की कोशिश कर रहे हैं। हम वेंटिलेटर की हर चार घंटे वाली मॉनिटरिंग कर रहे हैं, लेकिन कई बार वो मशीन के बिना लगातार सांस नहीं ले पाते। खतरा इतना ज्यादा है कि अगर हमने उन्हें वेंटिलेटर से हटाया तो निश्चित रूप से मल्टीपल ऑर्गन फेलियर हो सकता है।
Also er wird sicher nicht das Einorganversagen behalten. Und wenn man natürlich dann eine dauerhafte Beatmung macht, dann kann er damit schon noch leben.
जब तक वो वेंटिलेटर पर हैं तब तक जिंदा हैं।
Ja.
इलाज को लेकर उनकी खुद की क्या मर्जी है?
Ja, er selber hat sich nie so richtig äh, explizit dazu geäußert, dass wir keine klaren Informationen über den Patientenwillen haben.
उन्होंने साफ-साफ कभी कुछ नहीं कहा, इसलिए हमें मरीज की मर्जी के बारे में सही-सही जानकारी नहीं है।
Wenn wir jetzt sagen, der ist nicht entwöhnbar, die Vorstellbarkeit, eine langfristige, dauerhafte Abhängigkeit äh, zu kommen mit einer zum Beispiel Beatmung auch in einem häuslichen oder einem anderen Bereich.
अगर हम ये कहते हैं कि उन्हें वेंटीलेटर से नहीं हटाया जा सकता, तो इसका मतलब ये है कि उन्हें बहुत लंबे वक्त तक वेंटीलेटर सपोर्ट पर जिंदा रखने वाली स्थिति है, शायद घर में या कहीं और। क्या उनके परिवार को ये बात समझ आ रही है या नहीं?
Ist das so vorstellbar aus der Angehörigen-Sicht oder wie sieht das aus?
Also das ist sein Wunsch, nach Hause zu kommen, das empfinde ich auch so, aber ich sehe die Machbarkeit einfach nicht.
वो घर जाना चाहते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा करना सही है। हर बार
Ja.
Also einfach, weil wir immer wieder alle paar Tage auch gehen und dann ist er A wieder unheimlich verschleimt und wie gesagt auch wieder absolut ganz unruhig und der verbraucht seine ganze Kraft und das wird, denke ich, zu Hause nicht anders
कुछ दिनों में हालात ज्यों के त्यों हो जाते हैं। मरीज के फेफड़ों में बलगम जमा हो जाता है, उन्हें परेशानी होने लगती है और उनकी पूरी ताकत इसी में खर्च हो जाती है। मुझे लगता है घर जाकर कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा।
Das heißt, er würde seinen Wunsch, nach Hause zu kommen,
मतलब कि घर जाने की उनकी इच्छा, यानी उन्हें वेंटिलेटर पर रखना, 24 घंटे कड़ी देखभाल, ये उनके परिवार के लिए मुश्किल होगा।
Lebensbelastende Situation für die Familie sein würde.
Ja, also ich denke auch, dass wenn wir den Herrn A. nach Hause verlegen
हाँ, मैं मानती हूँ। अगर हम मिस्टर ए को घर भेजते हैं तो इसका मतलब है सच में पैलिएटिव केयर। हालांकि मिस्टर ए को ये नहीं लगता कि उन्हें बिस्तर पर ही पड़े रहना होगा, लेकिन अब कोई रास्ता नहीं बचा है। वो खुद से चल फिर नहीं सकते। मुझे लगता है कि ये पैलिएटिव केयर वाली ही स्थिति है। हम उन्हें उनकी मर्जी से घर भेजेंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये लंबा चल पाएगा।
Aber das wird, denke ich, nicht über eine lange Zeit gehen.
और आप काफी लंबे समय से मरीज और उनके परिवार की आध्यात्मिक देखभाल कर रहे हैं।
उन्होंने धार्मिक दृष्टिकोण से अपनी मृत्यु के बारे में खुलकर बात की। उनकी पत्नी अपने घर को एक इंटेंसिव केयर रूम बनाने के बारे में सोच भी नहीं सकती। घर पर वेंटिलेटर रखे जाने का तो यही मतलब है। बल्कि उन्होंने मुझे कहा कि उनके हिसाब से हमें अपनी जिंदगी के आखिरी समय में आराम से रहना चाहिए और साथ बिताए पलों के लिए शुक्रगुजार होना चाहिए। पिछले कुछ दिनों में हमने यही बातें की।
Das war schon Thema jetzt in den letzten Tagen.
इसका मतलब ये हुआ कि इस आयोग ने अब पैलिएटिव केयर अपनाने का निर्णय लिया है। परिवार वालों को खबर करनी होगी। वो कौन करेगा? अगली बार जब बात होगी तो आपको ये काम करना होगा। धन्यवाद।
सभी अस्पतालों में ऐसे एथिक्स कमीशन नहीं है।
हम नैतिक फैसलों पर बात कर रहे हैं जिनका मेडिकल से कोई मतलब नहीं है, बल्कि इंसानियत से है। हमारा मानना है कि ऐसी व्यवस्था हर अस्पताल में जरूर होनी चाहिए।
Müsste das eigentlich verpflichtend sein.
जीवन और मृत्यु का फैसला हमने डॉक्टरों पर छोड़ दिया है। ये मेरी समझ से परे है कि अपने घर में सामान्य मौत मरना अपवाद जैसा क्यों है।
हम एक बुजुर्ग मरीज से मिलने जा रहे हैं। मैं पिछले हफ्ते से उन्हें देख रहा हूं क्योंकि उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही थी। पहले वो लगातार एम्बुलेंस को फोन कर रहे थे, पर अब अस्पताल नहीं जाना चाहती क्योंकि उन्हें पता है अगर एम्बुलेंस आ गई तो उन्हें अस्पताल जाना ही पड़ेगा।
मथियास थॉयंस एक एनेस्थेटिस्ट और पैलिएटिव केयर डॉक्टर हैं। वो उन मरीजों से मिलते हैं जो घर में परिवार वालों के बीच रहते हुए अपनी आखिरी सांस लेना चाहते हैं।
Good afternoon.
Ich gehe direkt durch, ne?
मैं सीधा अंदर ही आता हूँ। सभी को हेलो।
Hallo, ihr alle. Guten Tag. Hallo. Hallo. Perfekt, ich setze mich wieder da hinten hin.
मैं फिर यहाँ बैठूंगा। बढ़िया।
Perfekt.
जब मैं पहली बार आया था तब आप बहुत परेशान थी, क्योंकि क्लिनिक पर आपसे किसी ने कह दिया था कि आप मरने वाली हैं। अब जब आप घर पर हैं तो आपको कैसा लग रहा है?
ओह, मुझे अब डर नहीं लग रहा और ना ही कोई बुरे ख्याल मुझे परेशान कर रहे हैं।
क्या आपको पिछले कुछ दिनों में सांस लेने में कोई परेशानी हुई है या अब तकलीफ होनी बंद हो गई है?
नहीं, अब सांस लेने में कोई परेशानी नहीं है। आपने कुछ गौर नहीं किया? किया क्या?
नहीं नहीं, मैं हैरान हूँ कि सब इतना बढ़िया चल रहा है।
Mhm. Und würden Sie
क्या आपको लगता है कि आप मरने वाली हैं?
नहीं नहीं।
चलिए थोड़ा चेकअप कर लेता हूँ। आगे झुकिए।
Wunderbar, perfekt.
और गहरी सांस अंदर और बाहर।
सीधे कहूं तो दरअसल वो घर पर मरने आई हैं। उनका और हमारा यही फैसला है। हम बचे हुए समय को अच्छे से बिताना चाहते हैं और माँ को वापस यहाँ देखकर अच्छा लग रहा है।
हमें कभी ना कभी तो इसका सामना करना ही है। सच कहूं तो मुझे इससे कोई परेशानी नहीं है। शायद मैं औरों की तरह नहीं, क्योंकि मैं अलग हूँ। पता नहीं बाकी लोग इसे कैसे लेते। मुझे जरा भी अंदाजा नहीं कि लोगों को जब पता लगता है कि वो कुछ दिनों के मेहमान हैं तो उन पर क्या गुजरती होगी। पर मुझे लगता है ये सब बिल्कुल स्वाभाविक है।
लेकिन ये एक अजीब स्थिति है।
शायद मुझसे ज्यादा तुम्हारे लिए।
मुझे चिंता होती है कभी देर रात को उन्हें सांस लेने में तकलीफ हुई तो। पर यहाँ मैं जल्दी से उनकी मदद कर सकती हूँ।
Ja, Wir wollen ja sicherstellen, dass es unseren Patienten zu Hause gut geht. Und es kann ja jederzeit Atemnot auftreten oder ein Herzanfall oder Übelkeit, Erbrechen.
हम ये पक्का करना चाहते हैं कि हमारे मरीज घर पर ठीक से हैं। हाँ, उन्हें सांस लेने में दिक्कत आ सकती है, दर्द हो सकता, जी घबरा सकता है या उल्टी महसूस हो सकती है।
Ähm, wenn sich ein Mensch dann zu Hause nicht helfen kann, ja, dann, dann gibt's halt eben nur die Klinik.
फिर अगर घर पर उनकी मदद नहीं हो सकती तो क्लिनिक के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता।
Ja? Und wenn man aber zu Hause was hat, um sich direkt selber gut zu helfen, ähm, dann ähm, bleiben die Menschen zu Hause.
लेकिन अगर आपका इलाज घर पर हो सकता है तो लोग घर पर ही रहते हैं।
Und die meisten Probleme kann man eben mit einfachen Medikamenten äh, lösen.
ज्यादातर समस्याएं आम दवाओं से ठीक हो सकती हैं। इमरजेंसी बॉक्स में बस सात तरह की दवाएं होती हैं और आप उनसे 20 बीमारियां ठीक कर सकते हैं, बस फोन पर मरीज को निर्देश देकर।
Es ist eben so, dass in unserer Notfallbox nur sieben verschiedene Medikamente sind, aber damit kann man 20 Probleme, die unsere Patienten eben sehr oft haben, zu Hause lösen, im Prinzip auf telefonischen Zuruf. Alles Gute, wenn es Probleme gibt, dann melden Sie sich bei uns.
ठीक है, और अगर कोई परेशानी हो तो मुझे बताइएगा, नहीं तो मैं अगले सप्ताह आऊंगा।
Ja? Ansonsten sehen wir uns nächste Woche wieder. Ja?
ख्याल रखिएगा।
मैं अभी भी मौत से एक कदम आगे हूँ। अभी मेरे पास थोड़ा समय बाकी है।
Da sieht man ja mal, wie sehr Patienten, wenn die wieder zu Hause sind, in ihrer Gesundheit und Klinik, wie sehr die wieder aufblühen.
आपने देखा घर आने के बाद मरीजों की हालत में कितना सुधार आ जाता है। इन्हें अभी-अभी अस्पताल की मृत्युशैया से छुट्टी देकर घर भेजा गया था, पर इन्हें देखकर आप नहीं कह सकते कि ये मौत के इतने करीब थीं, बल्कि यहां रहकर उनमें कमाल का सुधार आया है।
Ja? Also sie ist im Sterbebett aus der Klinik entlassen worden und ähm, sie macht jetzt ja nicht den Eindruck, als ob sie die nächsten Tage sterben wird. Im Gegenteil, also sie hat sich wirklich dramatisch zu Hause verbessert. Also bei mir sterben leider jeden Tag ein bis zwei Patienten.
रोजाना दो में से एक मरीज मरता है।
Also ich habe damit eigentlich jeden Tag zu tun.
मैं रोज ही ये सब देखता हूं।
Das Begleiten von Menschen am Lebensende ist eine relativ erfüllende Tätigkeit, weil es einem sehr oft gelingt, starke Schmerzen oder Atemnot zu lindern.
अंतिम समय में लोगों का साथ देने वाला ये काम काफी तसल्ली देने वाला है, क्योंकि कई बार आप उनका दर्द और सांस की परेशानी को कम करते हैं। भले ही मैं अपने मरीजों की जान ना बचा पाऊं, मगर उनमें से ज्यादातर लोग अब मौत को अपना दुश्मन नहीं समझते, और अगर मेरी वजह से उन्हें मरने में आसानी हो तो ये अच्छी बात है।
Natürlich kann ich meinen Patienten nicht das Leben retten, aber für viele meiner Patienten ist der Tod auch nicht mehr der Feind. Und wenn ich es halt schaffe, jemanden schmerzfrei den Übergang zu machen, ist das für mich eben auch was, was Gutes.
बानवे साल की इंगे मार्टेन अपने घर पर एक महीने बाद गुजर गईं, जैसा वो चाहती थीं। लेकिन कोई ये कैसे तय कर सकता है कि आप जैसे चाहते हैं वैसे ही मरें? हमने इंटेंसिव केयर की एक पूर्व कर्मचारी से बात की। वो कहती हैं कि वो कभी भी पुनर्जीवित नहीं होना चाहेंगी।
हेलो।
तो आपने तय किया है कि अगर आप बेहोश हों और कोई नर्स आपको बचाने आए तो आप पुनर्जीवित नहीं होना चाहेंगी, क्या ये सही है?
नहीं, अगर मेरी धड़कन रुक जाए सिर्फ तभी।
और जब एम्बुलेंस कर्मचारी आए?
Wenn der die, wenn der die Tür von Ihnen zumacht,
जब दरवाजा बंद होता है तो उन्हें वो हरा वाला स्टिकर दिख जाएगा। वहां पर एक इमरजेंसी बोतल है और एक इमरजेंसी बोतल फ्रिज में है। फिर वो रसोई में जाएंगे और जब दरवाजा खोलेंगे तो वहां है बोतल।
और इसमें क्या है?
In der Dose ist ein DIN A4-Bogen.
ये मरीज के बारे में काफी जानकारी वाला एक डॉक्यूमेंट है और यहाँ बड़े बड़े लाल अक्षरों में लिखा हुआ है, मुझे फिर से जिंदा मत करो।
और आप ये क्यों नहीं चाहती?
जब मैं काम किया करती थी तो मैंने बहुत कुछ देखा।
मतलब आप अस्पताल नहीं जाना चाहेंगी?
मैं अस्पताल नहीं जाना चाहती हूँ और न ही मैं वेंटिलेटर पर रहना चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती कि मैं ट्यूब्स के सहारे जिंदा रहूं, वो भी न जाने कब तक।
नवासी साल की ये महिला इंटेंसिव केयर स्टेशनों के काम करने के तरीकों से वाकिफ हैं।
क्या आपको लगता है कि लोगों को जिंदा रखने के लिए बहुत कुछ किया जा चुका है? लोगों को मरने नहीं दिया जाता?
हाँ, जैसे ही आप पैरामेडिक्स के साथ अस्पताल में पहुंचते हैं तो आपको पुनर्जीवित करने की पहली कोशिश के बाद डॉक्टरों और नर्सों के बस में जो कुछ होता है वो सब करेंगे मुझे जिंदा रखने के लिए, और मैं ऐसा नहीं चाहती।
Und genau das will ich ja nicht.
आपने ऐसा क्या अनुभव किया जिसकी वजह से आप कहती हैं कि नहीं, मैं नहीं चाहती कि वो मेरे साथ हो?
Ich habe mehrfach erlebt, dass bei Patienten, die nicht mehr ganz jung waren,
मैंने अक्सर बुजुर्गों को पुनर्जीवित होते देखा है और फिर उन्हें ड्रिप और वेंटिलेटर्स पर रखा जाता है और फिर कुछ दिनों, हफ्तों और महीनों बाद वो मर जाते हैं। और मुझे नहीं लगता कि आपको उसकी ज़रूरत है। मैं अंत तक अपने तरीके से अपनी ज़िंदगी जीना चाहती हूँ और जब मैं ऐसा नहीं कर पाऊंगी तो वो मेरा अंत होगा।
Dann darf es zu Ende gehen.
अब लोग शायद ही अपने जीवन के आखिरी पलों को अपने हिसाब से जी पाते हैं। क्या पूर्व नर्स की इच्छा पूरी हो पाएगी? क्या वो ऐसी पैरामेडिक्स से मिलेंगी जो उन्हें इन परिस्थितियों में पुनर्जीवित नहीं करेंगे?
नवासी वर्षीय वृद्धा को डर है कि उनका भी यही हाल होगा। गंभीर रूप से बीमार कैंसर का एक मरीज जिन्हें दिल की धड़कन रुकने के बाद पुनर्जीवित किया गया, इसके बाद से ये कोमा में लाइफ सपोर्ट पर हैं। इंटेंसिव केयर की नर्स अलीस नॉयडेकर अब इनकी देखभाल करती हैं।
चिंता मत कीजिए, मैं कुछ जांच रही हूँ।
इनकी किडनी और लीवर फेल हो चुके हैं और दिमाग भी मुश्किल से काम कर रहा है।
Die Patienten werden wiederbelebt, meistens außerhäusig, kommen hier an, werden natürlich mit allem versorgt, was medizinisch auch möglich ist.
ज्यादातर मरीजों को उनके घर के बाहर पुनर्जीवित किया जाता है। वो यहाँ आते हैं और उन्हें हर मुमकिन इलाज दिया जाता है।
Und häufig stellt sich dann heraus, wie in diesem Fall auch, dass, dass das Gehirn einfach unwiederbringlich mit zu wenig Sauerstoff versorgt war in dieser Reanimationsphase.
और तब आप देखते हैं कि जैसा कि इस केस में है कि पुनर्जीवन प्रक्रिया के दौरान दिमाग में बहुत कम मात्रा में ऑक्सीजन होती है।
Und dann stellen wir, das geht manchmal auch über Tage, manchmal auch über Wochen, dass wir feststellen, die Patienten werden nicht wach und dass wir auch mit der apparativen Diagnostik sehen, dass sie gar nicht wach werden können, einfach weil das Gehirn so immens geschädigt ist, dass wir den Patienten hier nicht mehr helfen können.
हम अक्सर देखते हैं कि मरीज होश में नहीं आते हैं और फिर कई दिनों या हफ्तों बाद जांच से पता चलता है कि अब वो कभी होश में नहीं आएंगे। उनका दिमाग इतनी बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुका है कि हम कुछ नहीं कर सकते।
ये अट्ठावन वर्षीय मरीज भी कभी होश में नहीं आएंगे। अलीस उन्हें पैलिएटिव केयर दे रही हैं और उनके मरने तक उनके साथ रहेंगी।
मैंने पूरी तैयारी कर ली है।
क्या आप हमेशा अपने मरीजों से बात करती हैं?
हाँ, क्योंकि मुझे हमेशा लगता है कि वो कुछ न कुछ सुन सकते हैं। हम हमेशा अपनी पूरी कोशिश करते हैं, खासकर उन मरीजों के लिए जो मौत के करीब हैं। आप हमेशा अपने मरीजों का सम्मान करते हैं।
और जब डॉक्टरों को ये पता चलता है कि वो जिसकी जान बचा रहे हैं वो तो मरने वाला है, तो क्या होता है?
Dann gehen wir mit den Angehörigen zusammen ins Zimmer. Die Medikamente sind umgestellt schon auf das, äh, Schmerzmittel, was hochdosiert läuft und auch auf das Medikament, was die Patienten abschirmt und auch angstfrei macht.
हम परिजनों के साथ कमरे में जाते हैं। पहले से चल रही दवाइयों की जगह ज्यादा डोज वाली पेन किलर दवाइयाँ शुरू कर दी जाती हैं और दूसरी दवाइयाँ मरीज को सिर्फ इसलिए दी जाती हैं ताकि उन्हें तकलीफ ना हो, और तब हम लाइफ सपोर्ट बंद कर देते हैं।
Und dann würden wir das Kreislaufmedikament auch abstellen. Wir warten immer einen Moment ab. Die Angehörigen müssen sich erst auch in die Situation einfinden.
हम हमेशा कुछ देर इंतजार करते हैं।
Das ist ja für die unheimlich schwer, sich an das Bett zu setzen und zu, zu verstehen, dass ihr Angehöriger jetzt versterben wird.
सगे संबंधियों को परिस्थिति के साथ समझौता करना होता है। अपने परिजन को गुजरते देखना हमेशा ही बहुत मुश्किल होता है। एक सवाल जो अक्सर परिजन पूछते हैं कि कितना समय लगेगा, उन्हें हमेशा इस बात का डर रहता है कि ये तुरंत ना हो जाए।
Eine der häufigsten Fragen ist, die Angehörigen immer fragen, wie lange dauert das jetzt? Auch immer mit der Angst, dass es jetzt unmittelbar bevorsteht. Das ist von Patient zu Patient verschieden.
ये मरीज पर निर्भर करता है।
Das geht meistens zwei Tage, das ist dann schon sehr lange, ein, zwei Tage.
आम तौर पर इसमें दो दिन लगते हैं, लेकिन वो बहुत ही लंबा समय है, एक या दो दिन और फिर मरीज की मौत हो जाती है, क्योंकि वो पहले से ही बहुत कमजोर हो चुके होते हैं।
Dann versterben die Patienten, weil sie doch von der Grunderkrankung schon schwer erkrankt sind.
कमरा नंबर तीन में लाइलाज बीमारी वाले मरीज हैं। उनके साथ यहाँ बैठने के लिए परिवार का कोई नहीं है। और जहाँ इस अस्पताल में मौत रोज की बात है, वहीं हमारे समाज में इस पर कोई बात नहीं करना चाहता।
Wir müssen uns schon sehr ernsthaft die Frage stellen, und wir als Gesellschaft, ja, was wir wollen, was wir nicht wollen.
हमें एक समाज के तौर पर खुद से पूछना चाहिए कि हम क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते हैं।
Meine Erfahrung als Patient ist tatsächlich, dass ich regelrecht in der Intensivmedizin äh, auf Patienten und deren Zugehörigen treffe, die sich bei einem Alter von 85, 90, 92 sehr erstaunt zeigen, dass der Patient, die Patientin in einem Stadium ihres Lebens eingetreten ist, wo man durchaus mal darüber nachdenken könnte, dass das Leben endlich ist.
मेरे अनुभव से मैं अक्सर इंटेंसिव केयर में ऐसे मरीजों और रिश्तेदारों से मिला हूँ जो ये सुनकर ताज्जुब करते हैं कि अगर आप पिचासी, नब्बे या बानवे साल के हैं तो आपको जीवन के अंत के बारे में सोचना चाहिए।
लेकिन आधुनिक दवाएं भी लोगों की बढ़ती उम्र के साथ सही तालमेल नहीं बिठा सकी हैं। इंटेंसिव केयर विंग्स में कुछ ही योग्य पैलिएटिव चिकित्सक हैं, इसलिए लोगों को लंबे और उल्टे सीधे इलाजों से गुजरना पड़ता है। कभी-कभी तो ये इसलिए होता है कि डॉक्टरों को समझ नहीं आता कि क्या करना चाहिए, लेकिन कभी-कभी ये मुनाफे के लिए भी होता है। इन मुश्किल तरीकों से जिंदगी के आखिर में इलाज की प्रक्रिया में अच्छी कमाई है।
Für mich ist es viel einfacher als Arzt, einen Patienten zu intubieren, zu beatmen, eine Kreislaufunterstützung anzulegen, eine Nierenersatztherapie durchzuführen.
एक डॉक्टर होने के नाते क्या हम वास्तव में मरीज के लिए उचित कर रहे हैं कि गंभीर बहस की तुलना में उन्हें नली लगाना, ऑक्सीजन देना, फिर से जिंदा करना, किडनी ट्रांसप्लांट करना बहुत आसान है।
Das ist doch viel einfacher, diese kritische und schwierige Diskussion zu führen, ob das dem Patienten tatsächlich dem Patienten ist. Und das ist die einzige Aufgabe, die wir haben. Wir dürfen, wir fühlen uns zutiefst dem Patienten verpflichtet, niemandem anderen.
हमारी जिम्मेदारी सिर्फ मरीजों के लिए है और किसी के लिए नहीं।
Und wenn wir tatsächlich in einigen Gebieten der Medizin mittlerweile äh, tatsächlich, und zwar nicht ausdrücklich und nicht offiziell, sondern der Eindruck besteht, dass wir uns sogar einer Ökonomie verpflichtet fühlen, dann nimmt die Medizin meiner Ansicht nach einen schlechten Weg.
और जब चिकित्सा के कुछ क्षेत्र चोरी छिपे कमाई पर ज्यादा ध्यान देने लगते हैं तो चिकित्सा के रास्ते कठिन हो जाते हैं और पिछले 20 वर्षों से वही हो रहा है।
Und ich muss Ihnen ganz ehrlich sagen, das hat die Medizin in den letzten 20 Jahren tatsächlich gemacht.
ऐसा कैसे हो सकता है कि अस्पतालों में लोगों की मर्जी के खिलाफ उनका इलाज हो रहा है, सिर्फ मुनाफे के लिए? आमतौर पर हम ये मानते हैं कि हमारे जीवन के आखिरी पलों में डॉक्टर हमारे साथ होंगे, लेकिन डॉक्टर की बातों को नजरअंदाज करना काफी मुश्किल और तकलीफदेह हो सकता है। हेलमुट लैंडर अपनी पत्नी को शांति से मरने की इजाजत दिलवाने के लिए डॉक्टरों से लड़ रहे हैं।
Sechs Jahre alt das Bild.
ये मेरी पत्नी है तिरोल में।
Gucken Sie mal die Haare an.
अब वो फोटो छह साल पुरानी हो चुकी है।
Und jetzt ist sie 68 und das, das ist der Zustand.
उसके बालों को देखिए, अब वो अड़सठ की हो चुकी है और अब वो ऐसी दिखती है।
Das ist Grauen ist das.
ये बहुत बुरा है।
Ne? Und ich muss sie davor bewahren, dass sie da
मैं वहां उसे लाचार पड़े रहने से बचाना चाहता हूं। ये उसके लिए मेरा फर्ज है।
elendig da liegt, man liegen muss. Das bin ich ihr schuldig.
ये वाकई लंबा समय है।
Ja, ein Vierteljahr intensiv und äh, ja, seit 12.
हाँ, तीन महीनों की गहन देखभाल। वो वहां 12 अगस्त से है।
August ist sie in Bad Wildung jetzt.
उसके 18 ऑपरेशन हो चुके हैं।
18 Mal operiert.
इंग्रिड लैंडर पांच महीने पहले कमर के ऑपरेशन के लिए अस्पताल गई थीं, जहां वो एक सुपर बग की चपेट में आ गईं। कई ऑपरेशनों के बाद भी डॉक्टरों से ये मामला नहीं सुलझा।
Ich habe ja die Bilder, wie sie jetzt aussieht.
मुझे उसकी आज की लुक वाली तस्वीर मिली है। आप देख सकते हैं, वो एक परमानेंट लाइफ सपोर्ट पर है, जहां नली से सांस और नसों से खाना दिया जा रहा है।
Ist permanente Dauerbeatmung, künstliche intravenöse Ernährung.
चार महीने पहले हेलमुट की पत्नी के दिल ने काम करना बंद कर दिया था। तब से वो लाइफ सपोर्ट पर हैं और कोमा में हैं। न्यूरोलॉजिकल टेस्ट से पता चला है कि सुधार की उम्मीद बहुत ही कम है। उन्होंने इलाज के लिए पहले ही अपनी इच्छाएं लिख दी थीं।
Ich möchte erreichen, dass ihr Wille durchgesetzt wird.
मैं तो बस उसकी इच्छाएं पूरी करना चाहता हूं। मैंने उसकी कसम खाई है कि उसके जीवन का अंत मशीन पर नहीं होगा।
Ich habe ihr geschworen, du wirst kein Pflegefall, der jahrelang in so einem Heim hinvegetiert oder liegt.
वो वर्षों तक वैसे ही नहीं पड़ी रहेगी जैसे वहां पर है। ये उसके लिए नहीं है और वो ऐसा नहीं चाहती है।
Das hat sie nicht verdient.
आप इन सभी पॉइंट्स को देख सकती हैं, वो कई पन्नों में हैं।
Und das ist das, was sie nicht will. Und man kann diese Punkte alle durchgehen, da sind Seiten, alles ist beschrieben, bei Hirnschädigung, bei unheilbarer Krankheit, in Todesnähe.
सब कुछ लिखा है इनमें। ब्रेन डैमेज के मामले में, लाइलाज बीमारी, मौत के करीब, सब कुछ लिखा हुआ है।
Es steht alles so genau da, bei Hirnabbau und so weiter.
दिमाग काम नहीं कर रहा है, ये सब साफ साफ लिखा हुआ है, लेकिन वो लोग इस सब को नज़रअंदाज कर रहे हैं।
Alles ist genau da drin. Es wird einfach ignoriert.
मैं उनसे कहता हूं कि इसे पढ़िए, इसमें सब कुछ लिखा हुआ है, लेकिन घूमकर बार बार एक ही जगह आकर बात रुक जाती है।
Es wird einfach so, das steht doch alles. Es dreht sich dann immer im Kreis. Es kommt immer wieder auf den gleichen Punkt. Und das ist unmöglich.
आपके पास पावर ऑफ अटॉर्नी होने के बावजूद भी आपकी कोई नहीं सुनता।
Ja. Nein, überhaupt nicht.
नहीं, बिल्कुल नहीं। आप पर कोई ध्यान नहीं देता।
Das wird ignoriert.
आप जर्मनी में सिर्फ एक लाइन सुनेंगे, हम तय करते हैं क्या होगा, लोग इलाज के लिए क्या सोचकर आते हैं, कोई मायने नहीं रखता।
Ähm, nur die Aussage, wir entscheiden, wann was ist. Das ist hier in Deutschland bei uns so.
हमें हर वो इलाज करना चाहिए जो हम कर सकते हैं, और बाकी तो इच्छा मृत्यु है।
Die noch die Verfügung haben, wenn wir sagen, austherapiert. Alles andere wäre Sterbehilfe.
मैं कहता हूं तो आप जो कर रहे हैं वो क्या है?
Ich sage, was ist das denn, was Sie da sagen?
मांग के मुताबिक मौत।
Und töten auf Verlangen.
मैं कहता हूं मैं सिर्फ इसका अंत चाहता हूं।
Ich sage, jetzt ist aber auch Schluss hier.
हेलमुट की स्वास्थ्य बीमा कंपनी ने उन्हें मशविरे के लिए एक मेडिकल विशेषज्ञ से मिलवाया है। उम्मीद है वो उनकी पत्नी की इच्छा पूरी करने में उनकी मदद कर सकें।
Am 6. Oktober war ich zuletzt bei ihr.
मैं आखिरी बार 6 अक्टूबर को उसके साथ था।
Da war sie, das war ein Tag vor dem ähm, Durchbruch, Durchbruch, den sie hatte und Herzstillstand.
यह उसके अल्सर के फटने से एक दिन पहले की बात है और उसके दिल ने काम करना बंद कर दिया था।
Und da haben wir uns, weil wir sind sehr gläubig und wir haben über diese Dinge immer gesprochen.
हम धार्मिक लोग हैं और हमेशा इस बारे में बात करते हैं, और हमने अलविदा कहा और कहा कि हम अब अगले जन्म में मिलेंगे।
Und da haben wir uns verabschiedet, wir sehen uns erst in der Ewigkeit wieder.
उसने कहा कि वो जाने के लिए तैयार है।
Ich bin reisefertig.
उसने कहा वो जा रही है। मैंने कहा ऐसा मत कहो।
Und ich sage, ja, sag das jetzt nicht doch, du weißt es.
उसने कहा हाँ तुम जानते हो ना मुझे, मुझे एक किस दो।
Gib mir noch einen Kuss. Ich habe ihr vorher noch einen Joghurt gegeben.
मैंने बस उसे थोड़ा सा दही दिया और बस यही हुआ।
Und äh, dann ist das so. Schwer zu
इसे सहन करना मुश्किल है, बहुत मुश्किल।
So, Maxi, komm her, jetzt wollen wir ausgehen. Komm mal her.
एक हफ्ते बाद हेलमुट लैंडर की अस्पताल में दूसरी मीटिंग है। उन्हें उम्मीद है कि जानकारों की रिपोर्ट देखने के बाद डॉक्टर जिद छोड़ देंगे और उनकी पत्नी को पैलिएटिव केयर देना शुरू कर देंगे। अस्पताल से हमें ये बयान मिला।
ये संभव है कि होश में आने पर श्रीमती लैंडर खुद सांस ले सकती हैं और कम से कम उनके शरीर में कुछ सुधार आएगा, पर हमेशा लाइफ सपोर्ट जैसे उपायों की जरूरत से इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि इन हालात के बारे में मरीज के ट्रीटमेंट प्लान में साफ तरीके से नहीं बताया गया है और ठीक होने की उम्मीद नहीं छोड़ी जा सकती। इलाज को इसी वजह से इतना खींचा गया है ताकि मरीज की बताई गई इच्छाएं तय की जा सकें।
गंभीर रूप से बीमार लोग मान सकते हैं कि उनकी इच्छाएं पूरी होंगी। Palliative care doctor Matthias Thoyens Shrimati Lander के केस की रिपोर्ट लिखने वाले हैं। उन्हें ये निर्णय लेना है कि अड़सठ वर्षीय मरीज की इच्छाओं को पूरा किया जाए या नहीं। मथियास थॉयंस मरीजों की सम्मानजनक मृत्यु के लिए प्रतिबद्ध हैं, न कि मुनाफे के लिए। ऐसे विवादों से वो दुखी और नाराज होते हैं। श्रीमती लैंडर का मामला अलग नहीं है।
Eigentlich ist ja eine Patientenverfügung rechtlich bindend, aber
वास्तव में एक मरीज की मर्जी से उसका इलाज कानूनी तौर से सही है, पर उसे समझने के कई पहलू हो सकते हैं और कभी-कभी उसकी सीमा को जबरन खींचा जाता है और इलाज जारी रहता है, जबकि मरीज इसके खिलाफ होते हैं।
ganz oft viel Interpretationsspielraum und der wird manchmal bis zur Schmerzgrenze, sag ich mal so, ausgedehnt und dann wird eben einfach weiter therapiert, obwohl ein Patient das offenkundig nicht will.
वो ये नहीं पूछ पाते कि इसका नतीजा क्या होगा, क्या ये वही होगा जो मरीज चाहता है, क्या उसे हासिल किया भी जा सकता है।
Und insbesondere wird nicht nach den Therapiezielen gefragt. Also ein Therapieziel, was ein Mensch wünscht für diese Situation, ist das überhaupt noch erreichbar?
और इस केस की तरह ज्यादातर नतीजे कभी हासिल नहीं होते।
Und das ist eben oftmals, wie jetzt in diesem Fall, unerreichbar. Übertherapie, das ist etwas, was mich in meiner täglichen Arbeit so sehr belastet und begleitet.
जरूरत से ज्यादा इलाज मेरे काम में अक्सर मुझे परेशान करता है।
Und man hätte eigentlich viel früher schon möglicherweise eine vernünftige Palliativversorgung machen müssen.
सही पैलिएटिव केयर का फैसला बहुत पहले समय रहते ही हो जाना चाहिए था।
डॉक्टरों के काम की निगरानी कौन करता है? जर्मनी में इसके लिए कैसा कानून है? The Putz and Partner law company जीवन के अंत से जुड़े कानूनों की विशेषज्ञ है। वो लगभग हर रोज ऐसे केसों से निपटते हैं जो मरीजों की मर्जी पर केंद्रित हैं और उनकी मर्जी लागू करने के तरीके ढूंढते हैं।
असल में हमारा सारा ध्यान इस पर होता है कि किसी भी तरह का मेडिकल हस्तक्षेप जिंदगी को बढ़ाने वाला भी, चाहे वो वेंटिलेटर ही हो, बेकार है, उसे जायज़ होना चाहिए। और एक हस्तक्षेप तभी जायज़ है जब उसके पीछे कोई मेडिकल वजह हो या मरीज की मंजूरी हो। ये शुरुआती बात है। अगर कोई मेडिकल दखल फायदे से ज्यादा नुकसान करता है तो उसका कोई फायदा नहीं है। ये और ज्यादा परेशानी का कारण बनता है।
तो उसका कोई मतलब नहीं है। इसलिए जो भी किया जा रहा है वो अवैध है और अधिकारों का हनन है। ये एक जुर्म है। हालांकि एक फेडरल प्रोसिक्यूटर एक डॉक्टर को आमतौर पर एक मरीज की उम्र बढ़ाने के लिए सजा नहीं देंगे। वो हमेशा इससे बचने का रास्ता ढूंढते हैं।
तान्या उंगेर ने ऐसे कई मामले देखे हैं जिसमें डॉक्टर असमंजस में होते हैं और इस वजह से मरीजों का जरूरत से ज्यादा इलाज होता है, पर उन्होंने उन्हें पैसे कमाने के लिए भी ऐसा करते देखा है।
अगर किसी डॉक्टर पर सिर्फ पैसे कमाने के लिए ऐसा करने का शक हो तो क्या उस पर कार्रवाई होगी?
Ja, also dieser Verdacht
ये शक हमेशा बना रहता है, लेकिन मौजूदा कानून के आधार पर इस पर कार्रवाई करना मुश्किल है, क्योंकि आपको साबित करना पड़ता है कि वो कोशिश जानबूझकर पैसे कमाने की नीयत से हुई है। अगर रिश्तेदार आपका साथ दें, अगर वो कहें कि उनके रिश्तेदार को परेशान किया गया है और ये डॉक्टर ने सिर्फ पैसे बनाने के लिए किया है, तब आपके पास मौका है किसी दूसरे डॉक्टर से जांच करवाने का जिसे उस इलाज से कोई मुनाफा ना मिल रहा हो।
सच्चाई ये है कि भविष्य में हमें ऐसे डॉक्टरों की ज्यादा जरूरत होगी जो पैलिएटिव केयर के जानकार हों और अपने काम के प्रति ईमानदार हों। तो यहाँ कौन जीता, एथिक्स या इकोनॉमिक्स, इंसान या machine? Helmut लैंडर lower Saxony में अपने घर से चार घंटे गाड़ी चलाकर क्लिनिक आए हैं। वो एक बार फिर डॉक्टरों से बात करना चाहते हैं, उन्हें मनाने के लिए कि उनकी पत्नी की अंतिम इच्छा पूरी करते हुए उन्हें मरने दिया जाए।
Sie liegt in diesem Krankenhaus seit vier Monaten auf
वो चार महीनों से इस अस्पताल में इंटेंसिव केयर में है। ये सोचकर ही बहुत डर लगता है।
Habe ich da gleich Termin?
मैंने अपॉइंटमेंट ले लिया है और अब मैं वहां जा रहा हूं। मैं अपनी पत्नी के अधिकारों के लिए लड़ रहा हूं। जो आज हो रहा है वो नाइंसाफी है।
Gerechtigkeit, <clears throat> was heute
इसलिए इन डॉक्टरों से आज मैं यही सब बात कहने आया हूं।
Heute noch mal diesen Ärzten zu sagen.
चार महीनों से डॉक्टर अपनी मरीज इंग्रिड लैंडर की इच्छाओं को नजरअंदाज करते आ रहे हैं। डॉक्टरों और हेलमुट लैंडर के बीच की बातचीत काफी लंबी और मुश्किल होने वाली है। क्योंकि अब तक कोई नतीजा नहीं निकला है, एक स्थानीय जज को बुलाया गया है। वो आज इंग्रिड लैंडर की इच्छाओं पर फैसला सुनाएंगी।
चार घंटे बाद।
Ab sofort wird das eingeleitet, auch palliativ, dass man ihm sterben lässt.
तो तत्काल प्रभाव से पैलिएटिव केयर शुरू किया जा रहा है।
Palliativ heißt, nichts mehr entgegensetzen.
इसका मतलब ये कि अब उसे मरने से कोई नहीं रोक सकता।
Es war ein langer Kampf gewesen, eine ganz, ganz traurige Angelegenheit, aber ich musste diesen Kampf führen.
ये एक लंबी लड़ाई थी, वो भी एक निराशाजनक बात को लेकर, लेकिन मुझे ये करना था और मैं खुश हूं कि मैंने ये किया।
Ähm, das ist gut so.
अब मुझे राहत सी महसूस हो रही है।
Das ist einfach ein Zustand jetzt, ja, der Erleichterung.
दुख तो बहुत है, लेकिन राहत भी है।
Das ist eine tiefe Trauer, aber auch die Erleichterung.
Also es ist schon besorgniserregend, dass manche Ärzte meinen, sie müssten das medizinisch Mögliche auch jedes Mal anwenden.
ये बहुत ही चिंताजनक है कि कुछ डॉक्टरों को लगता है कि उन्हें हर बार हर संभव मेडिकल प्रयोग करना ही है।
Und das ist ja gar nicht unsere Aufgabe als Ärzte.
ये डॉक्टरों का काम नहीं है।
Als Ärzte müssen wir fragen, welches Therapieziel, was können wir jetzt noch für diesen Patienten erreichen in der Situation?
एक डॉक्टर होने के नाते आपको खुद से पूछना चाहिए कि ये इलाज क्यों करना चाहिए, इससे हम मरीज के लिए क्या अच्छा कर सकते हैं।
Und wenn wir für den Patienten eben keine Genesung mehr erreichen können, allenfalls ein Zustand in allerschlimmster Schwerpflegebedürftigkeit.
और अगर हम मरीज को ठीक नहीं कर सकते और लाख कोशिशों के बावजूद भी अगर वो लाइफ सपोर्ट पर ही हैं, जैसा कि किसी भी मरीज ने खुद के लिए नहीं सोचा होगा, वो उसे नामंजूर होगा, तो हमें डॉक्टर के तौर पर उसे स्वीकार करना होगा।
Und es ist eine Situation, die dieser individuelle Patient eben für sich nicht wollen würde, ablehnen würde, dann müssen wir als Ärzte das eben akzeptieren. Das Therapieziel ist dann nicht zu erreichen und dann müssen wir das Therapieziel wechseln, sprich im schlimmsten Fall auch einen Menschen sterben lassen.
अगर वो इलाज से स्वस्थ नहीं हो सकते तो कोई और तरीका सोचना होगा और आखिरी स्थिति में उन्हें मरने देना होगा।
जब मरीज घर पर ना हो तो उस इंसान की मौत कैसी होगी?
Ne? Hm. Wenn ich so einen Patienten dann so sehe, das tut mir, das tut mir wirklich im Herzen weh.
जब भी मैं किसी ऐसे मरीज को देखती हूँ, मेरा दिल रो पड़ता है। कोई बात नहीं।
Alles gut. Ne? Hm.
अलिस नॉयडेकर के मरीज की हालत अचानक से बिगड़ गई है। उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही है। इस स्थिति में उनकी देखभाल करना आसान नहीं है।
Der Patient hat gestern so stabil geatmet und war so ruhig, dass, dass wir uns entschlossen haben, den Beatmungsschlauch rauszuziehen.
कल ये अच्छे से सांस ले रहे थे, तो हमने तय किया कि वेंटिलेशन की नली हटा दें।
Wir haben noch mal geschaut und haben noch mal die Medikamente, die ihn im Schlaf halten, haben wir noch mal runtergestellt.
हमने इन्हें नींद में रखने वाली दवाई भी कम कर दी थी। अब मैं असमंजस में हूँ, ये बहुत तकलीफ में हैं
Das Problem, was ich jetzt habe, da bin ich auch so ein bisschen im Dilemma. Er ist jetzt sehr gestresst, sodass ich gerade noch mal die Ärzte angerufen habe und wir das Schlafmedikament jetzt noch mal reingenommen haben, weil ich ihn so nicht
और मुझे डॉक्टरों को फोन करना पड़ा और मरीज को फिर से नींद की दवाई देनी पड़ी, क्योंकि मैं इन्हें इस हालत में नहीं छोड़ना चाहती।
weil er ist jetzt wirklich schon sehr gestresst.
ये सचमुच तकलीफ में हैं।
Der Kreislauf stabil.
दिल की धड़कन सही चल रही है।
अलीस हेड डॉक्टर का इंतजार कर रही हैं।
Es ist jetzt auch eine, eine Gratwanderung.
अब मुझे थोड़ी राहत मिली है।
Gratwanderung.
Inwieweit ich möchte jetzt natürlich gucken, dass mein Patient nicht so gestresst ist, aber ich möchte ihm auch nicht so viel geben, dass er daran verstirbt, was ich ihm jetzt gebe, weil er auch nicht mehr beatmet ist.
मैं नहीं चाहती कि मेरे मरीज को तकलीफ हो, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहती कि मैं जो दे रही हूँ उसके कारण इनकी मौत हो, क्योंकि अब ये वेंटीलेटर पर नहीं हैं।
Das heißt, deshalb taste ich mich da so vorsichtig ein bisschen ran.
इसलिए मैं इतना संभल कर काम कर रही हूँ।
Mach mal den Alarm aus ein bisschen.
बहुत ही कम अंतर होता है किसी के मरते समय साथ होने में या उन्हें उसमें सहयोग करने में।
Morgen, Charlotte.
डॉक्टर दवा बदलकर मरीज के लिए इसे आसान बना सकते हैं।
Ist alles gut.
Wir würden jetzt mit Medikamenten die Symptome kontrollieren.
अब हमें लक्षणों को दवा के जरिए नियंत्रित करना चाहिए। सबसे जरूरी यही है।
Ich glaube, das ist jetzt das Wichtigste.
इस इलाज के जरिए हमारा लक्ष्य है जीवन रक्षक इलाज का अंत, लक्षणों को नियंत्रित रखते हुए।
Das Therapieziel ist ja hier ähm, letztendlich Sterbebegleitung mit, mit Symptomkontrolle. Ja.
मरीज की सांस अब ठीक चल रही है। मृत्यु की प्रक्रिया धीरे धीरे आगे बढ़ रही है।
Es ist immer der persönliche Anspruch, es so zu machen, wie ich es mir wünsche.
मेरा हमेशा ये उद्देश्य होता है कि मैं वो करूं जो मैं खुद के लिए या मेरे परिवार के किसी सदस्य के यहाँ होने पर चाहती।
Wenn ich da wäre oder wenn mein, meine Familie da läge.
ये आपका पसंदीदा काम है, है ना?
Das ist mein Traumjob, ja.
ये मेरा सपना है, मेरा पसंदीदा काम।
Ja. Das ist mein absoluter Traumjob und ich kann mir für mich auch nichts anderes vorstellen.
मैं कुछ और करने के बारे में नहीं सोच सकती।
अलीस के मरीज की उस शाम मृत्यु हो गई। ये इंग्रिड लैंडर का अंतिम संस्कार है। अस्पताल में जीवन रक्षक तकनीकों से हटाए जाने के पांच दिन बाद वो गुजर गईं।
Ich selber muss jetzt zur Ruhe kommen und bin aber froh, dass ich das mit viel Hilfe geschafft habe, so ihren letzten Willen durchzusetzen.
अब मुझे शांति चाहिए। मुझे खुशी है कि बहुत सारी मदद लेकर मैंने उसकी अंतिम इच्छा पूरी होते देखी, लेकिन हमारे पास धार्मिक श्रद्धा है और यह बहुत मदद करती है और मैं अपने लिए आगे बढ़ने का रास्ता किसी न किसी तरह ढूंढ लूंगा।
Aber wir haben unseren Glauben und der Glaube hilft dabei. Und äh, ich werde meinen Weg weiter irgendwie gehen können und auch finden.
ईश्वर आपकी विदाई और आगमन पर कृपा बनाए, हमेशा हमेशा के लिए। आमीन।